हेलो एब्रीवान वेल्कम वेक टू माई चैनल कैसे हो आप सब आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे आज मैं जा रही हूं मारकेट तो अपने बेटी का सामान लेने इसकेटिंग का उसकी क्लास स्टार्ट हो गई है और डांस क्लास भी स्टार्ट हो गई है तो चलिए चलते हैं फोड़ देर से मिलते हैं यहां हम पहुच गई हैं देख सकते हैं आप लोग मिस्टी आजाओ आप लोग भी ऑ्जाओ कर दो कर दो कर दो कर दो गज़ के लिए है है यह सब सब्चीयां बहुत ही टेस्टी मिलती है देख सकते हैं आप इतनी भीड होती है यहां हर रोज यह ले रहे हैं दाल दाल मकनी और पनीर की सब्जी अक्सर कर हम लोग मार्केट आते हैं तो दाल मकनी और पनीर की सब्जी ले जाते हैं तो आप देख सके हैं मैं काफी देर की घर पे आ चुकी हूँ मार्केट से और मेरा काम भी कंप्लीट हो चुका है खाना भी हम लोगों ने खा लिया है बर्तन किचिन सब कुछ कर लिया है तो मैं स्केटिंग का सामान लाई थी तो मैंने का चलो ओपन करके दिखाती हूँ क्या क्या है इसमें तो चलो देखते हैं इस तरह की packaging है इसकी आप देख सकते हैं ये इस तरह की है और दिखाती हूँ मैं आपको फुस कर देख ये कुछ इस तरह की packaging में आया है इसमें है helmet और मैं दिखाती हूँ ओपन करके आप लोगों को फुस कर देख ये हैं नी के लिए कुछ इस तरह के हैं और ये है elbow के लिए देख सकते हैं आप लोग कुछ इस तरह के और ये है मिस्टी का cap और ये है मिस्टी के hand के लिए ये आप देख सकते हैं मेरी वेटी स्केटिंग कर रही है बहुट डर रही थी कर दो से लिवा है तो एब्रिवान मैंने आप लोगों से कल बात की थी अब हो गया है मॉर्निंग का टाइम तो मैं बनाने जा रही हूं ब्रेट बीज़ा तो चलिए देख लेते हैं यह बहुत टेस्टी बनता है बच्चों को तो बहुत ही पसंद आता है तो चलिए चलते हैं किचिन में मैंने प्याज को कट कर लिया है आप देख सकते हैं और मैंने टमाटर को भी कट कर लिया है एक छोटी सी हरीमेर्ज को भी कट कर लिया है और मैंने थोड़ी सी ली है मलाई और मैंने सूजी और मैंने ब्रेड लिया है मैंने यह लिया है ब्राउन ब्रेड आपके पास यह ना हो तो पानी के साथ भी घोल सकते हैं और इसे पंदा मेट के लिए छोड़ देना है फिर हम बनाना स्टाट करेंगे रेडी है तो हमने ली हैं ब्रेड इसमें लगाएंगे और तब यह पर मैंने घी लगा लिया है तो चलिए लगा के डालते हैं मैंने बैटर लगा लिया है आप देख सकते हैं एक साइडी लगाना है और इसे इस तरीके से दाल देना है और गैस मैंने सिम कर दी है इसे सिखने देंगे आप देख सकते हैं हमारी बैड इस तरीके से सिख गई है इसे मैंने पलट दिया है इस तरब भी हमारी बैड सिख गई है देख सकते हैं अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे प्लेट में निकाल लिया है अब इसे कट करेंगे इसमें सॉस लगाएंगे चाट मसला डालेंग आप जैसा घाना चाहें वैसा कर सकते हैं तो चलिए लेखते हैं तो यह अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हूँ तो लाइक करें सेयर करें सुस्क्राइब करें और मुझे कमेंड करके जरूर बताएं मैं मिलती हूं नेक्स वीडियों तक लिए बाबाई